शुभ संध्या बच्चों। आज Physics कॉन्सेप्ट की सीरीज में हम आपके लिए एक बहुत ही बेहतरीन कॉन्सेप्ट लेके आए हैं जिसका नाम है centre of mass frame. I think कि सारे बच्चे मैकेनिक्स में जब centre of mass rotation topic को पढ़ते हैं उनके लिए Physics के सिचुएशन को हैंडल करना थोड़ा टफ होता है as in comparison to all other chapters. Like आप NLM, friction, work energy, power, kinematics के सवालों में ज़्यादा कॉन्फिडेंट होते हैं, बट जब center of mass के कुछ क्वेश्चंस आते हैं या फिर आप रोटेशन में जब जाएंगे उसके कुछ क्वेश्चंस मिलेंगे, या फिर आगे SHM में जब आप जाएंगे तो जब कंबाइंड सिस्टम का मोशन अगर आपको देखना होता है तो ये रिलेटिवली थोड़ा टफर होता है। तो एक्चुअल में जेई के सिलेबस में, हम NCERT point of view से बात करें तो ऐसा कुछ स्पेशली आपको center of mass frame का कोई कॉन्सेप्ट पढ़ाया नहीं जाता है, बट खास करके जेई के बच्चों के लिए जिनकी तैयारी जेई एडवांस के लिए है या फिर इवन जेईई मेन के लिए भी है, तो उन बच्चों के लिए एक कॉन्सेप्ट हम लोग इंट्रोड्यूस करते हैं center of mass frame. तो बेसिकली ये एक तरह का frame of reference है जहां पे आपका ऑब्जर्वर होगा वो center of mass पे बैठ जाएगा। यानी कंबाइंड सिस्टम का मोशन जब हम एनालाइज कर रहे होंगे तो उसमें हमारा ऑब्जर्वर सिस्टम के center of mass पे बैठेगा। तो इससे आखिर क्या बेनिफिट मिलेगा? तो एक्चुअल में जैसे इस टॉपिक को पढ़ने के लिए हम आपको एक छोटे से क्वेश्चन से दिखाना चाहते हैं कि आखिर center of mass का यूज करने से हमें क्या बेनिफिट मिलने वाला है। जैसे जस्ट फॉर एग्जांपल हमारे पास एक सिचुएशन ऐसा है, जैसे मान लो कि हमारे पास सिचुएशन है कि एक अपने पास प्लैंक है बड़ा सा, जिसका सरफेस कुछ इस तरह से है, स्मूथ सरफेस है, और इसका मास दे दिया गया है कैपिटल एम। और सिचुएशन क्या है वो जरा समझें। यहां पे एक छोटा एम मास का ब्लॉक रखा हुआ था और इस सारे सरफेस जो है वो स्मूथ है, ठीक है। अब सवाल क्या है कि इस छोटे से एम को V0 velocity से इस वेज के सरफेस पे प्रोजेक्ट कर दिया गया हॉरिजॉन्टली। तो क्वेश्चन आपसे ये पूछ रहा है कि बताइए कि ये जो छोटा सा एम है वो किस मैक्सिमम हाइट तक ऊपर जा पाएगा इस बड़े ब्लॉक के साथ, इस बड़े ब्लॉक के ऊपर मतलब वेज के ऊपर ये छोटा एम किस मैक्सिमम हाइट तक जा पाएगा। ये हमारे पास सिचुएशन है, काफी फेमस क्वेश्चन है अराउंड HCB में या फिर अपने सीट में, मॉड्यूल में, और जनरली जो भी टीचर अगर आपको center of mass पढ़ा रहे होंगे तो आपके क्लास में ये टॉपिक जरूर डिस्कस होता है, ये क्वेश्चन जरूर डिस्कस होता है। तो जैसे इस क्वेश्चन को बनाना है तो सिचुएशन क्या है कि हमारे पास एक वेज है कैपिटल एम मास का, इसके सरफेस पर एक छोटा m का ब्लॉक रखा गया है, अगर मैं इसको v0 velocity से इस पे प्रोजेक्ट करूं तो ये आगे बढ़ेगा। अब आगे बढ़ेगा, फ्रिक्शन है नहीं तो वेलोसिटी कांस्टेंट रहेगा, लेकिन जैसे ये कर्व्ड पार्ट पे चलना चालू होगा ड्यू टू नॉर्मल रिएक्शन, ये बड़ा वेज जो है कैपिटल एम का ये भी चलना चालू कर देगा और ये धीरे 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 ऊपर उठेगा। तो जैसे हॉरिजॉन्टल लेवल पे जब तक है ग्रेविटी का कोई इफेक्ट इस पे नहीं आएगा, लेकिन जैसे जैसे ये हाइट बढ़ेगा ग्रेविटी फोर्स का वर्क डन निगेटिव आएगा इस पे, इसके कारण इसका जो स्पीड है वो क्या होना शुरू हो जाएगा, कम होना शुरू हो जाएगा। तो हमें ये बताना है इस क्वेश्चन में कि ये जो छोटा m है ये किस मैक्सिमम हाइट तक इस वेज के ऊपर जा पाएगा, हमको ये h निकालना है। तो बेसिकली अगर कोई बच्चा इस क्वेश्चन को ग्राउंड फ्रेम से बनाने की कोशिश करे तो बनेगा, कोई इशू नहीं है। अगर एक बार हम इसको, इस सिचुएशन को एनालाइज करना चाहते हैं ग्राउंड फ्रेम से, हमारा ऑब्जर्वर ग्राउंड पे है, तो ग्राउंड फ्रेम से अगर हम इसको एनालाइज करें तो ये कैसे होगा। तो जरा सा देखो, ग्राउंड फ्रेम में बात करें तो क्या होगा कि जो ऑब्जर्वर हमारा खड़ा है वो क्या देखेगा, ऑब्जर्वर जो ग्राउंड पे है वो क्या देखेगा, वो ये देखेगा कि ये जो छोटा m है ये चलना चालू हुआ और जैसे जैसे ये कर्व पार्ट पे चढ़ते हुए ऊपर जा रहा है इसका स्पीड थोड़ा कम हो रहा है और ये आगे बढ़ रहा है, वेज आगे बढ़ रहा है ड्यू टू नॉर्मल रिएक्शन। तो क्या है कि मान लेते हैं कि ये ब्लॉक इस h height तक जा पाया और यहां जाते जाते इसका जो वेलोसिटी का वर्टिकल कंपोनेंट है वो क्या हो गया, जीरो। लेकिन अगर कांटेक्ट नहीं टूटा तो उस वक्त जरा सोच के देखो, ये दोनों ब्लॉक प्लस वेज के पास कॉमन वेलोसिटी हॉरिजॉन्टल में रहेगा और मैं उस वेलोसिटी को एज्यूम कर लेता हूं v। तो बच्चे यहां समझ सकते हैं ग्राउंड फ्रेम से अगर देखने पे कि भैया इस सिस्टम पे हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन में नेट फोर्स हमारा जीरो है। तो नेट फोर्स अगर जीरो है इसका मतलब कि सर हम एक कॉन्सेप्ट तो यूज कर सकते हैं कि सिस्टम का initial linear momentum x axis के अलोंग ये हमारा बराबर होगा सिस्टम का final linear momentum along x axis. तो यहां से देखें तो शुरू में देखो, शुरू में ये वेज रुका हुआ था, जो भी मोमेंटम था ब्लॉक के पास, तो ये हो गया m v naught is equal to, और बाद में इन दोनों के पास कंबाइंड, इन दोनों के पास सेम हॉरिजॉन्टल वेलोसिटी है क्योंकि ये दोनों एक साथ जा रहे हैं और वेलोसिटी का वैल्यू मैंने भी माना है, ठीक है। मतलब कि फाइनल मोमेंटम अगर मैं लिखना चाहूं तो m plus capital M into v, ये कॉमन वेलोसिटी है दोनों के पास हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन में। तो यहां से हमारा पहला इक्वेशन आ गया। तो देखो यहां से तो इक्वेशन आ गया, लेकिन हमको तो सर h निकालना है। दूसरा काम क्या कर सकते हैं, तो दूसरा काम ये कर सकते हैं कि पूरे पूरे सिचुएशन को एनालाइज करो, तो कोई भी फ्रिक्शन फोर्स यहां अवेलेबल है नहीं। अब क्या है कि अगर हम देखें तो इस कंबाइंड सिस्टम का टोटल मैकेनिकल एनर्जी क्या रहने वाला है, कंजर्व रहने वाला है। तो दूसरा यूज कर लेंगे कंजर्वेशन ऑफ एनर्जी, और हम जो डिस्कस कर रहे हैं वो ग्राउंड फ्रेम से बात कर रहे हैं, तो हम यूज कर लेंगे conservation of energy. Sir conservation of energy कैसे यूज करेंगे? कंजर्वेशन ऑफ एनर्जी यूज कर रहे हैं, सिस्टम का टोटल मैकेनिकल एनर्जी शुरू में और बाद में बराबर कर देते हैं। सर टोटल मैकेनिकल एनर्जी शुरू में तो वो तो सर ब्लॉक का सिर्फ क्या क्या है भाई, काइनेटिक एनर्जी है, ब्लॉक का काइनेटिक एनर्जी है। मैंने इस लेवल पे पोटेंशियल एनर्जी क्या मान लिया, जीरो। तो भाई ये वेज तो चल नहीं रहा था, जो भी एनर्जी था शुरू में हमने दिया इस ब्लॉक को, और वो क्या है, half m v naught square. बाद में जो एनर्जी है वो जरा देखो, तो ये जो ब्लॉक है इस लेवल से एच हाइट ऊपर गया है ग्रेविटी के अगेंस्ट में, तो इसका पोटेंशियल एनर्जी इंक्रीज कर गया कितना से, mgh, plus इन दोनों के पास, ब्लॉक और वेज के पास, दोनों के पास काइनेटिक एनर्जी है। कितना काइनेटिक एनर्जी सर, दोनों का स्पीड तो कॉमन है, तो ऐसा करें दोनों को एक मास सिस्टम मान लें, तो मास क्या हो गया सिस्टम के पास, m plus capital M into v square. Now this is your equation number 2। तो देख भाई पहले इक्वेशन से v निकाल के और लाके इसमें पुट कर देंगे तो हमारा h का वैल्यू क्या हो जाएगा, सॉल्व हो जाएगा। क्योंकि हमको छोटा m बड़ा m और v not पहले से पता है, तो दो इक्वेशन अगर सॉल्व करेंगे तो हमारा आंसर आ जाएगा। ठीक है, तो ऐसा नहीं है कि हम क्वेश्चन को ग्राउंड फ्रेम से नहीं बना सकते हैं, चाहे क्वेश्चन कितना भी कॉम्प्लिकेटेड क्यों ना हो, अगर आपका Physics ठीक है, आपका मैथ्स ठीक है, तो आप ग्राउंड फ्रेम से सिचुएशन को एनालाइज कर सकते हैं। ठीक है सर, लेकिन आखिर इस क्वेश्चन में दूसरा अल्टरनेटिव क्या हो सकता है? तो हम देखते हैं कि अगर इस क्वेश्चन को हम center of mass frame से बनाने की कोशिश करें तो I think ये क्वेश्चन और आसान हो जाएगा, और आसान हो जाएगा। अब इस बात को पहले हम डिस्कस कर देते हैं कि center of mass frame से इसे कैसे बनेगा। जो बच्चे पहले से center of mass पढ़ चुके हैं उनके लिए हो सकता है ये इक्वेशन नया ना लगे, लेकिन जिन बच्चों को center of mass frame के रिस्पेक्ट में काम करने में दिक्कत आती है उनके लिए हम पूरा का पूरा center of mass frame का कैसे यूज करेंगे हम उसको देखेंगे, step by step proper theory देखेंगे। फिर उसके बेसिस पे 8-10 क्वेश्चन ढंग का हम करेंगे, जिसमें से कुछ आपके centre of mass linear momentum conservation पे होंगे, कुछ हम एसएचएम वाले क्वेश्चन भी ले आएंगे, कुछ हम इलेक्ट्रोस्टेट वाला भी क्वेश्चन ले आएंगे। तो एक एक करके पहले हम लोग फैमिलियर हो जाएंगे कि हम center of mass frame का बेसिक यूज कर सकें। चलिए, तो अगर मान लीजिए कि सिचुएशन इसी क्वेश्चन को सर अगर हमको center of mass frame से देखना है तो हम कैसे देखेंगे, जरा इसको देखते हैं। जैसे हमारे पास जो सिचुएशन है वो कुछ इस तरह का था। ये m मास जिसको हमने v0 velocity से इस पे फेंका था, और ये मैंने माना कि भाई ये m मास इस लेवल से h height तक ऊपर जा पाया, हमको ये h height निकालना है, ठीक है। तो सिचुएशन समहाउ वैसा ही है, वही सवाल को हम center of mass frame से देखने की कोशिश करते हैं। अब जो बच्चा center of mass frame पढ़ा होगा तो with respect to centre of mass frame या centroidal frame, with respect to centre of mass frame. अब center of mass frame वो फ्रेम होता है जिसमें सिस्टम का टोटल लीनियर मोमेंटम हमेशा जीरो होता है, इसीलिए उसको जीरो मोमेंटम फ्रेम भी बोला जाता है। हम लोग सब चीज देखेंगे, ठीक है। और center of mass frame पे अगर बैठा जाए तो स्यूडो फोर्स का जो वर्क होता है पूरे सिस्टम के लिए वो हमेशा जीरो होता है। तो कुछ खास बातें center of mass frame के लिए है जिसको हम लोग थियरी में देखेंगे। अभी फिलहाल center of mass frame से इस सवाल को अगर सॉल्व करना है तो हम लोग क्या करते हैं, work energy theorem, WET WET, work energy theorem अगर हम center of mass frame से अप्लाई करना चाहें तो center of mass frame से जो हमारा वर्क एनर्जी थ्योरम का जो फॉर्म बनता है वो ये बनता है, work done by external force plus work done by internal force is equal to change in kinetic energy of system with respect to center of mass plus change in kinetic energy of center of mass. देखिए दो बातें हैं, ये है change in kinetic energy of system with respect to center of mass और ये है change in kinetic energy of center of mass. भैया center of mass तो हमारा क्या है, रेफरेंस फ्रेम है, ऑब्जर्वर वहीं पे बैठा है, उसके लिए तो वो हमेशा रेस्ट में है। मतलब कि सर ये वाला टर्म आसानी से हमारा हर सवाल में क्या हो जाएगा, जीरो, क्योंकि हम कहां बैठे हुए हैं, center of mass frame पे बैठे हुए हैं। ये वाला पार्ट तो हमारा हो गया। मतलब कि अगर हम बात करें तो वर्क एनर्जी थ्योरम का जो फॉर्म बनेगा center of mass frame के ऊपर बैठ के, वो बनेगा work done by external force plus work done by internal force plus work done by pseudo force. तो अभी हमने बताया कि स्यूडो फोर्स का work done centre of mass frame पे बैठने के बाद हमेशा सिस्टम के लिए क्या आएगा, जीरो। तो बस ये ध्यान रखना है कि work done by external force plus work done by internal force is always equal to change in kinetic energy of the entire system with respect to centre of mass. बढ़िया। अब इसमें जब हम थियरी डेवलप करेंगे तो हम देखेंगे टू पार्टिकल सिस्टम के लिए, टू पार्टिकल सिस्टम के लिए जो change in kinetic energy with respect to centre of mass है वो हमारा simply half mu v relative final square minus v relative initial square. Sir ये म्यू क्या है? भैया mu is reduce mass. Two particle system, two mass system के लिए जो म्यू होता है वो होता है m1 m2 by m1 plus m2।
और v relative क्या है भाई? तो v relative दोनों मास के बीच का रिलेटिव वेलोसिटी इनिशियली और फाइनली। चलिए तो ये ठीक है। अब हम बात करते हैं कि आखिर सर सवाल में ये इक्वेशन लगाएंगे कैसे, लगा लेंगे। देखो इस सिचुएशन में इंटरनल फोर्स नॉर्मल फोर्स है, उसका कोई वर्क डन नहीं है, और पूरे सिस्टम पे अगर एक्सटर्नल फोर्स की बात करें तो ये जो छोटे m पे जो mg लग रहा है ग्रेविटी फोर्स, वही यहां एक्सटर्नल फोर्स है। तो एक्सटर्नल फोर्स का वर्क डन अगर देखा जाए तो सर एक्सटर्नल फोर्स का जो वर्क डन है, 1 मिनट यहां देख लो, एक्सटर्नल फोर्स का जो वर्क डन है वो हमारा सिंपली क्या है, mgh, ये हमारा mgh है। इंटरनल फोर्स का वर्क डन सवाल में जीरो है, बढ़िया। This must be equal to change in kinetic energy of system with respect to center of mass। ठीक है सर, ऐसा है हाफ म्यू, म्यू को बाद में सब्स्टिट्यूट कर देंगे m1 m2 by m1 plus m2। अच्छा v relative final, भाई देखो हमने पिछले डायग्राम में डिस्कस कर चुका है कि फाइनली जब दोनों ब्लॉक, जब ये छोटा mh height पे चला गया होगा, ये दोनों ब्लॉक सेम स्पीड से एक साथ हॉरिजॉन्टल जा रहे होंगे, तो सर क्या है दोनों के बीच में रिलेटिव वेलोसिटी? जीरो। भाई रिलेटिव वेलोसिटी क्या है हमारा? जीरो। ठीक है। अच्छा यहां पे एक चीज देखो, mg का जो वर्क डन क्या होगा, ये माइनस mgh होगा, क्योंकि mg force नीचे और डिस्प्लेसमेंट किधर ऊपर, तो एंटी पैरेलल है, तो यहां लिखा लगा माइनस mgh। अच्छा ठीक है, तो देखो फाइनल रिलेटिव वेलोसिटी क्या हो गया, जीरो दोनों के बीच में, और इनिशियल रिलेटिव वेलोसिटी दोनों के बीच में क्या था भाई, यहां से देखो शुरू में तो ये वेज चल नहीं रहा था, चल रहा था सिर्फ m, मतलब शुरू में जो इनिशियल वेलोसिटी है वो हमारा क्या है, v not. देखो तो ये हमारा इक्वेशन हो गया work energy theorem from centre of mass frame. अब यहां से आप देख सकते हो कि ये सिंपली क्या हो गया, mgh is equal to minus को हटा दिया तो हाफ, और म्यू का वैल्यू रख लो यहां से, तो ये हो गया m बड़ा m by छोटा m plus बड़ा m into v naught square, और यहां से मन करे तो m से m ये गया और h का वैल्यू यहां से बच्चा लिख सकता है, h का वैल्यू आ गया, देख लो एक बार, h का वैल्यू आ गया बड़ा m by, और ये g नीचे चला गया तो 2g छोटा m plus बड़ा m into v naught square, and this is our required answer.
ये हमारा आंसर आ गया। मतलब कि सेंट्रोइडल फ्रेम पे अगर आपका कमांड हो जाए तो आप खास करके टू ब्लॉक सिस्टम जिसमें स्प्रिंग जुड़े हुए हो या फिर दोनों चल रहे हो या फिर कोई भी ऐसा सिचुएशन हो, उसको इजी वे में हैंडल किया जा सकता है from centre of mass frame. लेकिन बात तो यह है कि sir centre of mass frame का बेहतर यूज हम तब कर पाएंगे जब हमें center of mass frame के बारे में वो हर चीज पता हो जो हमें पता होना चाहिए। तो ठीक है, जैसे ये जस्ट आपके पास, आपके सामने एक एग्जाम्पल था कि आपको बेनिफिट पता चले center of mass frame का, लेकिन आखिर बच्चा के पास ये सवाल होगा कि आखिर आप ये WET work energy theorem from centre of mass frame ये कैसे लिख दिए, आप म्यू कहां से ले आए, we relative कहां से आया। तो इन सब बातों को समझने के लिए हम लोग center of mass frame का यूज करना सीखेंगे स्टेप बाय स्टेप थियरी के साथ। अब मेरा रिक्वेस्ट आपसे ये होगा कि जो बच्चे बेसिक 11 12 पढ़ चुके होंगे उनके लिए ये वीडियो काफी यूजफुल होगा। जो बच्चे अभी फाउंडेशन में होंगे, जिनका सिलेबस अभी चल रहा होगा, हो सकता है उनके लिए ये पार्ट थोड़ा टफ आए, बट कभी ना कभी आप center of mass पढ़ेंगे आगे चल के और रोटेशन पढ़ेंगे, फिर आपके लिए ये वीडियो काफी यूजफुल होगा और होपफुली आपको जेईई एडवांस में एक एक्स्ट्रा एज मिलेगा इस कॉन्सेप्ट को पढ़ने के बाद। चलिए तो आगे बढ़ते हैं और हम थियरी डेवलप करते हैं center of mass frame का, कि हम center of mass frame का यूज आखिर कैसे करेंगे। तो हमारे पास सबसे पहला पार्ट है कि sir centre of mass frame क्या होता है। तो center of mass frame का एक और नाम जनरली बुक में दिया रहा होगा सेंट्रोइडल फ्रेम। तो देखो frame of reference क्या है भाई, बेसिक मैकेनिक्स से इतना तो पता है सबको कि frame of reference वो लोकेशन है जहां पे हमारा ऑब्जर्वर होता है और वो ऑब्जेक्ट को देखता है, ऑब्जेक्ट के मोशन पैरामीटर्स को स्टडी करता है। तो basically centre of mass frame क्या है, तो भैया center of mass frame वो है आपका ऑब्जर्वर जो है sits over centre of mass, आपका observer centre of mass point पर लोकेशन पे बैठ जाएगा। तो इससे क्या होगा, इससे ये होगा कि अगर मैं पूरे सिस्टम का अगर मैं linear momentum with respect to centre of mass देखूं तो ये हमेशा क्या आएगा, जीरो। अच्छा, center of mass point वो पॉइंट है जिसके अबाउट आपका मास मोमेंट पूरे सिस्टम का जीरो होता है। ये डेफिनेशन में हम लोग पढ़ाते भी हैं। हम ये लिख सकते हैं sigma MI RI with respect to center of mass हमेशा क्या होगा, zero. Mass into position vector को हम क्या बोलते हैं, मास मोमेंट। तो center of mass के रिस्पेक्ट में पूरे सिस्टम का टोटल मास मोमेंट हमेशा जीरो होगा। अच्छा, कोई बच्चा चाहे तो इस इक्वेशन को डिफरेंशिएट करके दो चीज और पढ़ सकता है। क्या भाई, तो देखो अगर डिफरेंशिएट करें तो हम ये बोल सकते हैं sigma MI VI with respect to centre of mass हमारा क्या होगा, जीरो। ये भी हमारा जीरो होगा, डिफरेंशिएट कर देंगे। एक चीज और यहां से निकाल सकते हो इन्फेरेंस, अगर एक बार और डिफरेंशिएट करें तो हम ये बोल सकते हैं sigma MI AI with respect to centre of mass हमेशा क्या होगा हमारा, जीरो हो जाएगा। मतलब ये सारी बातें मैथमेटिकली आपके centre of mass point को एक्सप्लेन करती है। Centre of mass किसी कंबाइंड सिस्टम का वो लोकेशन है जिसके अबाउट पूरे सिस्टम का मास मोमेंट जीरो होता है। इसका मतलब ये हुआ कि अगर थोड़ा सा आगे बढ़ के देखें तो centre of mass point के अबाउट पूरे सिस्टम का जो टोटल लीनियर मोमेंटम होता है वो हमारा जीरो होता है। इसका मतलब ये हुआ कि सर center of mass अगर हमारा ऑब्जर्वर center of mass पे है तो neither external force nor internal force can change linear momentum of system with respect to centre of mass. अब ये बात भी मैं लिख देना चाहता हूं, बहुत इंपॉर्टेंट बात है। क्या है, with respect to center of mass neither internal force nor external force can change the momentum of system. Centre of mass point के रेस्पेक्ट में ना ही एक्सटर्नल फोर्स ना ही इंटरनल फोर्स सिस्टम के लीनियर मोमेंटम को चेंज नहीं कर सकता। चलिए अब रही बात कि हम इन सारी बातों को एक एक करके देखते हैं। ये सारी बातों को हम एक एक करके देखेंगे तब आपको रियलाइज होगा कि हाँ center of mass, इन सारे center of mass frame पे ये सारे के सारे प्रॉपर्टी लागू होते हैं। जैसे हम टू मास सिस्टम को लेके चलते हैं, जैसे मान लो कि हमारे सिस्टम में दो मास है, m1 मास और इसकी वेलोसिटी मैंने मान ली v1, और एक हमारा दूसरा मास है m2 जिसकी वेलोसिटी मैंने मान ली v2। ये दोनों मास की अपनी अपनी वेलोसिटी है v1 और v2, और ये उनकी एब्सोल्यूट वेलोसिटी है। एब्सोल्यूट वेलोसिटी का मतलब वो वेलोसिटी जो ग्राउंड पे खड़ा आदमी रेस्ट में देख रहा है, ठीक है। चलिए अब देखिए अगर मैं बोलूं कि बताओ वेलोसिटी सेंटर ऑफ मास का, इन दोनों कंबाइंड सिस्टम के सेंटर ऑफ मास का वेलोसिटी क्या होगा, तो बच्चा आराम से बोल सकता है sir m1 v1 plus m2 v2 by m1 plus m। ठीक है, ये हो गया। ठीक है भाई, चलो ये भी हो गया। अब यहां पे मैं लिख रहे जा रहा हूं, ये देखो velocity of particle 1 with respect to centre of mass. अब यहां पे थोड़ा रिलेटिव वेलोसिटी का कॉन्सेप्ट भी आएगा। हम लोग इस बात को प्रूफ करने की कोशिश कर रहे हैं, समझाने की कोशिश कर रहे हैं कि सेंटर ऑफ मास के रेस्पेक्ट में सिस्टम का नेट लीनियर मोमेंटम हमेशा जीरो होगा। इस बात को हम दिखाने की कोशिश कर रहे हैं। अभी हमने 2 पॉइंट मास सिस्टम को लेके शुरू किया है। जब आप रिजल्ट पे पहुंचेंगे आप क्लियर हो जाएंगे कि हाँ सेंटर ऑफ मास के लिए चाहे पॉइंट मासेस की संख्या की जितनी भी हो या इवन रिजिड बॉडी का सिस्टम हो, सारे बॉडी का इंटायर सिस्टम का जो टोटल लीनियर मोमेंटम होगा about the point of centre of mass हमेशा क्या जाएगा, जीरो। चलिए, तो पहले मास का वेलोसिटी सेंटर ऑफ मास के रिस्पेक्ट में क्या होगा? सर ये बहुत आसान है, velocity of particle 1 with respect to centre of mass. बच्चे जानते हैं कि सर इसको हम लिख सकते हैं velocity of 1 minus velocity of centre of mass. भाई रिलेटिव वेलोसिटी में ये टर्म हम लोग पढ़ते हैं अक्सर, तो ऐसा करते हैं यहां से निकालते हैं v1 minus और इसको यहां सब्स्टिट्यूट करते हैं, तो m1 v1 plus m2 v2 by m1 plus m2। अब देखो इसको सॉल्व करेंगे, जब इसको सॉल्व करेंगे तो एलसीएम ये पूरा जाएगा। तो देखो m1 v1 वाला पार्ट गया, तो यहां से क्या मिलने वाला है, देखो यहां से जाएगा ऊपर तो m1 v1 वाला पार्ट तो चला गया, तो यहां से आ रहा है, यहां से लिख रहे हैं v1 with respect to centre of mass. तो चलिए, तो क्या बच रहा है, m2 v1 minus ये वाला पहला वाला टर्म गया और यहां से बच गया minus m2 v2 divided by m1 plus m2। इसमें से जरा सा m2 को कॉमन ले लेते हैं, तो m2 बाहर आ गया, तो यहां अंदर बच गया v1 minus v2 divided by m1 plus m2। ये आया हमारा पहले पार्टिकल का velocity with respect to centre of mass. काफी इंपॉर्टेंट रिलेशन है ये वाला, दिमाग में रखेंगे। हालांकि मेरी कोशिश आपको याद करवाने की नहीं है, आप जरा सा इसको समझेंगे तो काफी बढ़िया रिजल्ट पे हम लोग पहुंचेंगे। तो ऐसे ही अगर कोई बच्चा सेकेंड पार्टिकल का velocity with respect to centre of mass निकालना चाहे तो क्या करेगा, v2 minus velocity of centre of mass. तो यहां से अगर देखिए तो उसके लिए आएगा m1 v2 minus v1 divided by m1 plus m2। तो एक ये आ गया, देख लो। ठीक है सर, यहां तक तो पहुंच गए, अच्छी बात है। चलिए आगे बढ़ते हैं, एक बार फिर से इक्वेशन को देख लीजिए अच्छे से, फिर आगे बढ़ते हैं। अब हमारा जो मुद्दा है, अगला काम ये है कि ठीक है सर, ऐसा करते हैं कि हम पहले पार्टिकल का लीनियर मोमेंटम देखते हैं center of mass के रिस्पेक्ट। देखते हैं भाई, चलो तो क्या होगा, मास पहले पार्टिकल का इनटू वेलोसिटी पहले पार्टिकल का with respect to centre of mass, और वेलोसिटी पहले पार्टिकल का विथ center of mass हम निकाल चुके हैं। मतलब ये अगर सॉल्व करेंगे तो क्या आएगा, m1 m2 into v1 minus v2 divided by m1 plus m2। चलो इस इक्वेशन को जरा देखो, ये काफी इंपॉर्टेंट इक्वेशन है। और यहां से तुमको एक चीज दिख रहा होगा, ये जो फैक्टर है इसी को हम बोलते हैं रिड्यूस मास। मतलब मैं इस इक्वेशन को ऐसे भी लिख सकता हूं, पहले पार्टिकल का momentum with respect to centre of mass बराबर, इसको मैं म्यू से रिप्लेस कर देता हूं, where mu is called reduce mass of the system, और मैं इसको लिख देता हूं we relative. भाई लिख सकते हैं v1 minus v2 v relative, ठीक है। अच्छा सर, अगर ये सही है तो सेकेंड पार्टिकल का linear momentum with respect to centre of mass क्या बनेगा? तो कोई बच्चा बोलेगा एक काम करो सर, सेकेंड पार्टिकल का मास इनटू सेकेंड पार्टिकल का velocity with respect to centre of mass. तो यहां से हम एक काम करते हैं, ये बात तो वही आएगा, m1 m2 by v1, sorry by m1 plus m2, यहां नीचे वही आएगा m1 plus m2, और ऊपर गौर से देखना यहां आएगा इस बार v2 minus v1। Second particle का linear momentum with respect to centre of mass हमको ये मिला। सर इसको लिखना है तो क्या लिखेंगे, देखो लिख दे हैं सेकेंड पार्टिकल का linear momentum with respect to mass, इसको फिर से म्यू लिखा जा सकता है। अच्छा यहां एक चीज गौर से देखना, v1 vector minus v2 vector को मैंने v relative vector लिखा है। जरा देखो तो यहां पे क्या है, v2 minus v1। Sir इसी का निगेटिव वेक्टर है, मतलब इसको मैं लिखना चाहूं तो इसको मैं माइनस v relative vector लिख दूं with context to m1 particle. भाई इसके रिलेशन में देखो v relative को मैंने यूज किया v1 vector minus v2 vector, तो यहां पे क्या आ रहा है v2 minus v1, तो मैं इसको क्या लिख देता हूं, माइनस v relative vector लिख रहा हूं। किसके कंपैरिजन में, इसके कंपैरिजन में लिख सकते हैं, ठीक है।
अब ये दोनों निकाल चुके हो, जरा देख लो इक्वेशन। अब अगर हम तुमसे बोले कि ये बताओ भाई कि पूरे सिस्टम का, अपने सिस्टम में दो पॉइंट मास है, पूरे सिस्टम का linear momentum with respect to centre of mass क्या हुआ, तो this plus this. अब जरा देखो यहां v relative है, वहां माइनस v relative है, जैसे जोड़ेंगे ये क्या आ जाएगा, जीरो। इसका मतलब कि sir centre of mass point के रेस्पेक्ट में ये जो हम सिस्टम लेके चले थे टू पॉइंट मास सिस्टम, इनका लीनियर मोमेंटम क्या आया, जीरो। मैं बार बार कह रहा हूं with respect to centre of mass frame, not ground frame. Ground frame से हो ना हो इसकी बात नहीं कर रहे हैं, हम बात कर रहे हैं center of mass frame से। तो ये एनालाइज जो हमने एनालिसिस किया, इस इक्वेशन को, इन इक्वेशंस को अच्छे से देखना है और इसको प्रैक्टिस करना है ताकि आप में क्लैरिटी आए। बेसिकली हो सकता है कि जब आप center of mass frame के थियरी पढ़ें तो आपको लग सकता है कि आखिर इतना करने की जरूरत क्यों है, हम ग्राउंड फ्रेम से जब क्वेश्चन को बना सकते हैं तो फिर इतना करने की जरूरत क्यों है। बेसिकली अभी हम थियरी डेवलप कर रहे हैं इसलिए कि आप center of mass frame के रेस्पेक्ट में ज्यादा कंफर्टेबल हो जाएं। फिर एक बार जब सारी थियरी आप पढ़ लेंगे तो इजीली इस कॉन्सेप्ट को यूज करके जो क्वेश्चन आप 2 मिनट, 4 मिनट, 6 मिनट में बनाएंगे, हो सकता है कि उन क्वेश्चंस को center of mass frame के रेस्पेक्ट में आप विद इन मिनट सॉल्व कर लें। तो एक बार पहला स्टेटमेंट जो हमने लिखा था, यहां देखो sigma M I V I with respect to centre of mass zero, और ये हम लोग प्रूव कर चुके हैं कि सर हमारा center of mass वो रेफरेंस फ्रेम है जिसके अबाउट सिस्टम का टोटल लीनियर मोमेंटम हमेशा क्या आएगा, जीरो आएगा। बढ़िया है। चलिए आगे थोड़ा सा एक चीज और देखते हैं जिसपे हम लोगों को क्वेश्चन में हेल्प मिलेगा। हम किसी सिस्टम का काइनेटिक एनर्जी निकालना चाहते हैं। भाई अगर हमारे पास कोई एक सिस्टम है उसका हम काइनेटिक एनर्जी निकालना चाहते हैं, जैसे टू पॉइंट मास सिस्टम लेके ही चलेंगे लेकिन जनरल बात करते हैं। जैसे मान लो कि अपने पास एक m1 particle v1 velocity से जा रहा है, एक m2 मास v2 velocity से जा रहा है, इसी तरह से एक m3 मास v3 velocity से जा रहा है, एंड सो ऑन। ढेर सारे पार्टिकल हैं और इनका एक कंबाइंड सिस्टम है। इसका काइनेटिक एनर्जी लिखना है, सिस्टम का काइनेटिक एनर्जी लिखना है। तो काइनेटिक एनर्जी सिस्टम का हमको ग्राउंड फ्रेम से लिखना है। भाई कैसे लिखेंगे, तो बच्चों को पता है कि सर सिस्टम का काइनेटिक एनर्जी लिखना है तो ऐसा करो, half m1 v1 square plus half m2 v2 square and so on, जितने भी हैं सबको, सबके काइनेटिक एनर्जी को निकाल के और जोड़ देंगे, क्योंकि काइनेटिक एनर्जी है स्केलर क्वांटिटी, तो ऐसे करके निकाल लेंगे। तो इसमें तो कोई ऐसी बात है नहीं, लेकिन चलो हम एक काम, तो अगर हम दूसरे फॉर्म में v1 को लिखना चाहें तो सर v1 को हम लिख सकते हैं Velocity of one with respect to centre of mass plus velocity of centre of mass लिख तो सकते हैं। क्या कि देखो velocity of one with respect to centre of mass लिखना है तो क्या होगा, velocity of particle one minus velocity of centre of mass. तो यहां से अगर हम वेलोसिटी ऑफ पार्टिकल वन लिखें तो क्या लिख सकते हैं, velocity of first particle with respect to centre of mass plus velocity of centre of mass. ठीक है, ऐसे अगर मैं पार्टिकल टू का वेलोसिटी लिखना चाहूं तो मैं लिख सकता हूं velocity of particle two with respect to centre of mass plus velocity of centre of mass, लिख सकते हैं इस बात को। ठीक है सर, तो ऐसे करके अगर हमारे पास n particle है तो nth particle का एब्सोल्यूट वेलोसिटी लिखा जा सकता है velocity of nth particle with respect to centre of mass plus velocity of centre of mass. बढ़िया है, ये चीजें हो गई। ठीक है, अब हम इस पूरे सिस्टम का हम काइनेटिक एनर्जी लिखने जा रहे हैं। ग्राउंड फ्रेम से काइनेटिक एनर्जी हम लिखने जा रहे हैं, लिखते हैं काइनेटिक एनर्जी। चलिए, तो काइनेटिक एनर्जी सिस्टम का हम अगर लिखें तो क्या आएगा भाई, तो half m1 v1 square plus half m2 v2 square plus and so on n तक लिख देंगे इसको। ठीक है सर, ऐसा करें कि इसको हम लिखते हैं जरा, देखो हाफ m1, अच्छा v1 को मैं लिखना चाहता हूं v1 with respect to cm plus VCM लिख सकते हैं, क्योंकि v1 क्या हुआ हमारा v1 cm plus VCM, velocity पहले पार्टिकल का center of mass के रेस्पेक्ट में plus velocity of centre of mass, और इसके मैग्नीट्यूड का स्क्वायर, मतलब हमको आ गया ये v1 का स्क्वायर। सिमिलरली हम सेकेंड पार्टिकल के लिए लिख सकते हैं हाफ m2, अच्छा v2 को फिर से क्या लिख सकते हैं, तो लिख सकते हैं sir v2 with respect to cm plus VCM का स्क्वायर एंड सो ऑन, जहां तक जाना है वहां तक चले जाएंगे। ठीक है, अच्छी बात है। तो ऐसा है कि सर हम इसको कैसे करें, देखो half MI VICM plus VCM का स्क्वायर लिख लेते हैं और समेशन साइन लगा लेते हैं, समेशन साइन, और आई हमारा 1 से लेके n तक जितने पार्टिकल होंगे काम कर लेंगे। बढ़िया है सर। तो ऐसा है, मैंने सारे को एक में इंक्लूड कर दिया, इसको सॉल्व करते हैं जरा सा। Half summation of MI, ith particle का मास, अच्छा इसको ब्रैकेट ओपन करो, क्या मिलने वाला है, तो देखो VI with respect to CM का स्क्वायर plus velocity of centre of mass का square plus 2 into velocity of ith particle with respect to center of mass dot velocity of center of mass। यहां तक देखो जरा, ठीक है, कोई इशू इसमें, कोई इशू नहीं आनी चाहिए, बस a plus b to the whole square पर मैंने एक्सपेंड किया है, ठीक है सर। अच्छा अब क्या करना है, जरा एक एक करके तीनों में लगा लेते हैं। देखो क्या क्या टर्म मिल रहा है, half summation of m I velocity of ith particle with respect to centre of mass का स्क्वायर पहला टर्म मिल गया, plus half summation of m I velocity of centre of mass का स्क्वायर दूसरा टर्म मिल गया। तीसरा टर्म क्या है जरा देखो, तीसरे टर्म पे गौर करो, तीसरे टर्म से तो 2 से 2 तो गया, तो ये आ रहा है सिग्मा एम आई, और यहां से देखो V I with respect to centre of mass dot velocity of centre of mass. तो ये कुछ ऐसे एक्सपेंड हुआ। लेकिन सर अभी हमने प्रूफ किया कि sigma M I V I C M ये क्या है भाई, इसको देखो, ये है सिस्टम का total linear momentum with respect to centre of mass. और सर I think ये वाला चीज तो क्या होता है, जीरो, जिसको हम लोग अभी प्रूव कर चुके हैं। इसका मतलब कि ये वाला टर्म गया तो बच गया बस ये टर्म। यानी चलिए अगले पेज पे हम लोग इसको समराइज करते हैं। किसी एन पार्टिकल के सिस्टम का अगर काइनेटिक एनर्जी लिखना है तो अपने को दो टर्म मिल रहा है भाई, दो term, half sigma M I V I C M square. ये क्या है जरा इसको गौर से देखो, ये है ith particle का kinetic energy with respect to centre of mass. Half को अंदर कर लो तो sigma half M I V I C M square, velocity ith particle का centre of mass के रेस्पेक्ट में। तो ये जो पहला टर्म है इसको हम क्या लिख सकते हैं, kinetic energy of system with respect to centre of mass. और सर ये सेकेंड टर्म क्या बताता है, तो यहां देखो सिग्मा एम आई को हम टोटल मास ऑफ सिस्टम मान सकते हैं, क्योंकि ये VCM square और ये तो हमारा क्या है, centre of mass point का वेलोसिटी है। मींस ये जो टर्म है ये हमें दे रहा है kinetic energy of centre of mass. इसका मतलब कि इस इक्वेशन को अगर इंटरप्रेट करना है तो ऐसा है कि हम इस इक्वेशन को लिख सकते हैं kinetic energy of system with respect to centre of mass plus kinetic energy of centre of mass. तो हम लोग एक रिलेशन पे पहुंचे हैं, काफी इंपॉर्टेंट रिलेशन है आपके जेई पॉइंट ऑफ व्यू से, कि किसी सिस्टम का जो टोटल काइनेटिक एनर्जी है उसमें दो टर्म हमको मिल रहा है। पहला टर्म है काइनेटिक एनर्जी सिस्टम का with respect to centre of mass plus kinetic energy of centre of mass. और ये जो काइनेटिक एनर्जी सिस्टम का center of mass के रिस्पेक्ट में है, इसी को हम लोग नाम देंगे internal kinetic energy, K internal, internal kinetic energy. यानी किसी सिस्टम के काइनेटिक एनर्जी में दो पार्ट हो गए, एक पार्ट उसका खुद का इंटरनल काइनेटिक एनर्जी प्लस उसके सिस्टम के center of mass का काइनेटिक एनर्जी। अच्छा एक चीज जरा देखो, अगर observer centre of mass frame पे बैठा हो, अगर observer centre of mass frame पे बैठा हो तो उस कंडीशन में सर center of mass का काइनेटिक एनर्जी तो उसके लिए जीरो हो जाएगा। भाई ऑब्जर्वर खुद के मोशन को तो एनालाइज कर नहीं सकता है। इसका मतलब कि if observer is at centre of mass, अगर हमारा ऑब्जर्वर center of mass पे बैठा हो तो सर उसके लिए तो center of mass का काइनेटिक एनर्जी क्या हो जाएगा, जीरो। यानी center of mass frame के रिस्पेक्ट में जो सिस्टम का टोटल काइनेटिक एनर्जी है वो सिर्फ ये वाला टर्म है, इंटरनल काइनेटिक एनर्जी। और वो क्या है, पूरे सिस्टम का kinetic energy with respect to centre of mass. यानी अगर हमारा ऑब्जर्वर center of mass पे है तो सिस्टम का, पूरे सिस्टम का जो काइनेटिक एनर्जी है वो है kinetic energy of system with respect to centre of mass. लो भाई, ये हमारा एक बढ़िया सा रिलेशन याद कर लो इसको, या कॉन्सेप्चुअली जो हमने किया इसको 2-3 बार देख लेना, इससे समझ में आ जाएगा कि अगर ऑब्जर्वर center of mass पे बैठा हो तो सिस्टम के टोटल काइनेटिक एनर्जी में सिर्फ उस पार्ट का यूज है जो सिस्टम का काइनेटिक एनर्जी है center of mass के रिस्पेक्ट में। यानी ये सिस्टम का मिनिमम काइनेटिक एनर्जी हुआ। ग्राउंड फ्रेम से देखेंगे तो इतना एनर्जी तो उसके पास है प्लस center of mass का काइनेटिक एनर्जी। लेकिन अगर ऑब्जर्वर खुद center of mass पे बैठा है तो वो अपने मोशन को तो एनालाइज कर नहीं सकता, देख नहीं सकता, तो उस ऑब्जर्वर के लिए center of mass point का काइनेटिक एनर्जी हो गया जीरो। यानी अगर तुम्हारा ऑब्जर्वर center of mass पे है तो उसके लिए सिस्टम का काइनेटिक एनर्जी हमेशा मिनिमम होता है, और वो क्या होता है भाई, तो kinetic energy of system with respect to centre of mass. ठीक है, बढ़िया।
तो ऐसा है कि अब हम इस बात को अभी समराइज कर देते हैं अभी तक के, आगे हम लोग काइनेटिक एनर्जी सिस्टम का center of mass के रेस्पेक्ट में निकालेंगे कैसे, इसको देखेंगे। Then after हम लोग उसको वर्क एनर्जी थ्योरम में ले चलेंगे और उसको अप्लाई करेंगे। लेकिन बच्चों को एक बात मैं समझाना चाहूंगा कि आपने वर्क एनर्जी थ्योरम पढ़ा होगा, तो अगर मैं वर्क एनर्जी थ्योरम की बात करूं, वेट ये कहता है, वर्क एनर्जी थ्योरम ये कहता है कि work done by all forces should be equal to change in kinetic energy of the system। ये हमारा सिंपल सा एक्सप्लेनेशन है, स्टेटमेंट है वर्क एनर्जी थ्योरम का कि किसी सिस्टम पे लग रहे सारे फोर्सेस का जो नेट वर्क डन है वो हमेशा उस सिस्टम के चेंज इन काइनेटिक एनर्जी के बराबर है। ठीक है भाई, चलिए ठीक है। अब work done by all forces में क्या क्या होगा, तो हम एक बात कर लेते हैं, वर्क डन इंटरनल फोर्स का plus work done external force का is equal to change in kinetic energy of system। अच्छा sir, change in kinetic energy of system को अगर हम लिखना चाहें तो क्या लिख सकते हैं, तो देखो जरा, change in kinetic energy of system with respect to centre of mass plus change in kinetic energy of centre of mass। ये कहां से आया सर? भाई तो देखो अभी हमने इसी बात को यहां प्रूव किया है कि काइनेटिक एनर्जी किसी सिस्टम का अगर लिखना है तो उसमें दो पार्ट आएगा, काइनेटिक एनर्जी सिस्टम का with respect to centre of mass plus kinetic energy of centre of mass। मतलब कि अगर चेंज की बात करें तो चेंज में भी दोनों फैक्टर आया, change in kinetic energy of system with respect to centre of mass plus change in kinetic energy of centre of mass। ठीक है, ये तो हो गया हमारा work energy theorem. Again अगर मैं बोलूं कि भाई ठीक है, हमारा ऑब्जर्वर कहां है, center of mass पे बैठा है, observer is at centre of mass। अगर ऑब्जर्वर हमारा center of mass पे है तो सर उसके लिए तो ये वाला पार्ट हो गया जीरो। भाई उसके लिए center of mass point के काइनेटिक एनर्जी का चेंज क्या हो गया, जीरो, क्योंकि वो अपने मोशन को एनालाइज कर नहीं सकता। यानी वर्क एनर्जी थ्योरम का जो रिड्यूस फॉर्म है वो center of mass frame के रिस्पेक्ट में क्या बना, work done by internal force plus work done by external force is equal to change in kinetic energy of system with respect to centre of mass। और इसी कॉन्सेप्ट का यूज करके हमने क्वेश्चन बनाया था, जो पहला क्वेश्चन हम बना रहे थे, जो हमने आपके लिए बनाया ये question centre of mass frame से, ये इसी कॉन्सेप्ट को लेके था। जरा यहां से देख लो, work done by external force plus work done by internal force is equal to change in kinetic energy of system with respect to center of mass plus change in kinetic energy of center of mass। लेकिन अगर खुद फ्रेम center of mass है तो ये वाला पार्ट हमेशा क्या हो जाएगा, जीरो, और उस केस में हम इससे किसी भी कॉम्प्लेक्स सिचुएशन को इजी वे में हैंडल कर सकते हैं। रही बात कि कुछ बच्चों को यहां पे एक कंफ्यूजन आ सकता है कि सर अगर Centre of mass accelerate हो रहा हो तब क्या करेंगे भाई? Center of mass अगर एक्सेलरेट हो रहा है तो स्यूडो फोर्स का भी वर्क आएगा। बट मैं आपको यह बता रहा हूं कि स्यूडो फोर्स का वर्क पेयर में पूरे सिस्टम के लिए हमेशा कैंसिल हो जाएगा, यानी center of mass के रिस्पेक्ट में स्यूडो फोर्स का नेट वर्क डन पूरे सिस्टम पे हमेशा जीरो होगा, इसीलिए उसको आपको सोचने की जरूरत नहीं है। हालांकि आगे के वीडियोस में हम स्यूडो फोर्स के द्वारा center of mass के रिस्पेक्ट में वर्क डन जीरो कैसे होगा इसको भी देखेंगे। बट फाइनली अभी हम लोग इस बात पे कंक्लूड करते हैं कि जो हमारा वर्क एनर्जी थियरम है वो center of mass के रिस्पेक्ट में इस फॉर्म में कुछ दिखेगा। आज के इस क्लास में, आज के इस वीडियो में हमने आपको center of mass frame का बेसिक कॉन्सेप्ट डील किया, center of mass frame का यूज कैसे करेंगे और center of mass frame से आखिर समझते क्या है, center of mass frame से हम समझेंगे क्या और उसको क्वेश्चन में कैसे अप्लाई करेंगे। तो अभी हमने एक पार्ट थियरी कवर किया, होपफुली आगे हम लोग इसका सेकेंड पार्ट ले आएंगे जिसमें हम सिस्टम के काइनेटिक एनर्जी को center of mass के रिस्पेक्ट में लिखेंगे, न्यूमेरिकली लिखेंगे। Then इस थियरम का यूज करके हम लोग अच्छे अच्छे क्वेश्चंस लगाएंगे जो आपके लिए ग्राउंड फ्रेम से लगाना होपफुली काफी टफ होता है। तो हम लोग center of mass frame के कॉन्सेप्ट से उन क्वेश्चंस को बहुत इजी वे में हैंडल कर पाएंगे। तो I think कि आपके लिए काफी हेल्पफुल रहेगा ये वीडियो। और इस सीरीज में हम दो वीडियो और लाएंगे जिसमें हम लोग center of mass frame को और अच्छे से एक्सप्लेन करेंगे with help of several questions जो कि आपके एडवांस के क्वेश्चन में आ चुका है, या होपफुली इरोडो से या किसी भी टफर बुक से हम लोग वैसे क्वेश्चंस को तोड़ेंगे जो ग्राउंड फ्रेम से बनाना काफी टफ होता है। ठीक है, पढ़ते रहिए, खुश रहिए, मस्त रहिए। मिलते हैं अगले वीडियो।